दोस्तों, अगर आप सीखना चाहते हैं फोटोशॉप तो ये वीडियो आपकी पूरी पूरी हेल्प करने वाला है। 20 मिनट में आप फोटोशॉप इतना सीख जाएंगे कि आप अच्छे से चला पाएंगे। आप जानेंगे बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं, आप जानेंगे पासपोर्ट साइज फोटो कैसे बनाते हैं, कैसे फोटो पे अगर आपके कोई डार्क स्पॉट है तो उसको कैसे हटाते हैं, और भी बेसिक्स आप जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my big smart class में। इस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं Computer टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इस वीडियो की, तो यहाँ हम सीखने वाले हैं फोटोशॉप। बहुत ही आसान तरीके से आप केवल 20 मिनट के टाइम देकर फोटोशॉप को अच्छे से सीख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो ये है फ़ोटोशॉप का यूज़र इंटरफेस। वैसे तो फ़ोटोशॉप में बहुत सारे ऑप्शन दिए गए होते हैं, लेकिन जब आप यूज़र इंटरफेस की बात करेंगे तो ये बहुत ही क्लीन होता है। ये जो आपको ग्रे कलर का एरिया दिखाई दे रहा है ये वर्क स्पेस होता है और यहाँ पर साइड में एक टूल बॉक्स दिया गया होता है जहाँ पर आपके इमेज से रिलेटेड कई सारे टूल होते हैं। और जब आप किसी टूल पर क्लिक करते हैं तो ऊपर दी गई ये जो पट्टी है वहाँ पर उस टूल से संबंधित ऑप्शन आ जाते हैं। जैसे आप देखिए, मैं किसी भी टूल पर जब क्लिक करता हूँ तो, तो उससे संबंधित ऑप्शन ऊपर वाली इस पट्टी पर आ जाते हैं। और यहाँ पर ऊपर मेन्यू दिए गए हैं जिसमें फाइल मेन्यू है, एडिट मेन्यू है, इमेज मेन्यू है। और फाइल मेन्यू में मुख्यतः वही सारे ऑप्शन दिए जाते हैं, जैसे फाइल को ओपन करना, क्लोज़ करना, फाइल को सेव करना, सेव एज करना, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जैसे ऑप्शन होते हैं। एडिट मेन्यू में एडिट से रिलेटेड सारे ऑप्शन दिए जाते हैं। इसी तरीके से इमेज मेन्यू में इमेज से रिलेटेड ऑप्शन दिए जाते हैं। और ये जो सभी ऑप्शन हैं ये अभी क्लोज़ हैं, डिसेबल हैं, एक्टिव नहीं हैं। जब हम किसी इमेज पर काम करेंगे तभी ये सारे ऑप्शन एक्टिव होंगे। तो फोटोशॉप में किसी भी फ़ोटो को या तो आप कंट्रोल ओ करके ओपन कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, या फिर आप फाइल मेन्यू पे जा सकते हैं, या फिर वर्क स्पेस पर कहीं भी डबल क्लिक करके आप अपने फ़ोटो को ओपन कर सकते हैं जिसे आप एडिट करना चाहते हैं। तो अगर सबसे पहले हमें अगर किसी फ़ोटो को एडिट करना है तो उसे हमें यहाँ पर ओपन करना होगा। फ़ोटो को ओपन करने के लिए आपको जस्ट जो वर्क स्पेस है वहाँ पर डबल क्लिक करना है और हमने यहाँ पर एक फ़ोटो डेस्कटॉप पर लिया हुआ है, उसे हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। आप देखेंगे ये फ़ोटो यहाँ पर ओपन हो गया है। अब इसको कटिंग करने के लिए आपको इस्तेमाल करना होगा लासो टूल। यहाँ पर ये जो टूल है ये लासो टूल है। अब आप लासो टूल पर राइट क्लिक करेंगे तो आपको तीन टूल दिखाई देंगे। पहला लासो टूल, दूसरा पॉलीगोनल लासो टूल और तीसरा मैग्नेटिक लासो टूल। अब सबसे पहले हम लासो टूल को इस्तेमाल करके देखते हैं फोटो को कटिंग करने के लिए या फोटो के किसी भी हिस्से को कटिंग करने के लिए। तो यहाँ पर आपके माउस चलाने का जो तरीका है वो एकदम शार्प होना चाहिए, तभी आप किसी इमेज को काट पाएंगे। तो इमेज को कट करने के लिए, इमेज के किसी भी भाग को कट करने के लिए आप सबसे पहले उस हिस्से को जूम कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो जूम करने के लिए हम जाते हैं यहाँ पर जूम टूल पर, इस पर क्लिक करते हैं और इसे पकड़ के ऐसे खींच देते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पर एक सिलेक्शन एरिया बन गया है और इस सिलेक्शन एरिया में ये इमेज जूम हो जाएगी। अब देखिए इस तरीके से ये इमेज जूम हो गई है। अब आप लासो टूल पर चले जाइए, इमेज के आ, किसी भी हिस्से पर क्लिक कीजिए और आगे बढ़ते जाइए।
तो ये एक बार में ही किसी इमेज को काटने के लिए आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस टूल को इस्तेमाल करने के लिए आपको अपना हाथ जो है बड़ा ठीक से चलाना पड़ेगा, अन्यथा आप इमेज को कट नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस की आवश्यकता होनी चाहिए, तभी आप इस इमेज को कट कर पाएंगे। जहाँ से आपने शुरू किया है वहाँ से आप लासो टूल के उस हिस्से को मिला दीजिए। देखिए कुछ इस तरीके से, जैसे दिवाली पर लाइट झिलमिलाती है उस तरीके से यहाँ पर जो सिलेक्शन एरिया है वो झिलमिलाने लग जाएगा। तो इससे आपको ये पता चलेगा कि ये एरिया सेलेक्ट हो चुका है। अब आप कीबोर्ड से कट और कॉपी का इस्तेमाल करके इस एरिया को यहाँ से कहीं भी ले जा सकते हैं। तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल सी को इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद में कंट्रोल we दबाते हैं। तो देखिए जो एरिया हमने अभी यहाँ पर सेलेक्ट किया था वो उस एरिया की एक कॉपी तैयार हो गई है। और आप देखेंगे कि इस कॉपी को हम कहीं भी उठाकर रख सकते हैं किसी भी बैकग्राउंड पर। इसके बाद हम इस्तेमाल करते हैं दूसरा टूल जो पॉलीगन लासो टूल है, वो कुछ अलग तरीके से काम करता है। अब आप देखेंगे यहाँ पर दो लेयर हो चुकी हैं। एक लेयर वो है जो हमने कट करके निकाली थी और एक लेयर है बैकग्राउंड वाली। तो अगर आपको बैकग्राउंड लेयर को सेलेक्ट करना है तो आपको माउस से राइट क्लिक करना होगा और बैकग्राउंड को सेलेक्ट करना होगा। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जब आप दूसरी लेयर पर जाएंगे तो आपको लेयर वन और बैकग्राउंड दोनों अलग-अलग दिखाई देंगे। और जब आप बैकग्राउंड को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो एक्चुअल में आप लेयर वन को कट कर रहे होंगे। तो सबसे पहले एक काम कीजिए कि राइट क्लिक करके बैकग्राउंड पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद में आप पॉलीगन लासो टूल को सेलेक्ट कीजिए और ये टूल बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें आप माउस को बार-बार क्लिक करके सिलेक्शन एरिया को बढ़ा सकते हैं और बड़े आराम से कट कर सकते हैं। देखिए पॉलीगन लासो टूल कितने आराम से इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ से आप जहाँ भी चाहें, जितनी बार भी चाहें उतनी बार क्लिक कर सकते हैं, जबकि लासो टूल में आप ऐसा नहीं कर सकते थे। तो कट करने की प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पर आप नीचे चलते जाइए, आप देखेंगे कि फ़ोटो को हमें स्क्रॉल करना है तो स्क्रॉल करने के लिए आप स्पेस बार को दबाइए, यहाँ पर एक हाथ का निशान आ जाएगा और बड़े आराम से आप फ़ोटो को ऊपर कर लीजिए। और फिर दोबारा से लासो टूल का इस्तेमाल करके आप फ़ोटो को सेलेक्ट करते जाइए। तो इस टूल से आप बड़े आराम से किसी भी फ़ोटो को कट कर सकते हैं और उसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। अगर आपसे कोई गलती हो गई है, यानी आपको पीछे बैक जाना है, तो आप सिंपल बैक स्पेस के बटन का इस्तेमाल कीजिए। इससे जो सिलेक्शन है वो बैक हो जाएगा और आप फ़ोटो को दोबारा से कट कर पाएंगे या आपने सिलेक्शन को ठीक कर पाएंगे। तो सिंपल आपको एक बैक स्पेस का बटन दबाना है और फोटो को कट करते जाना है। देखिए आप देखिए हमने पूरा फोटो सेलेक्ट कर लिया है। अब इसे जूम आउट करते हैं। जूम जैसे ही आप जूम के बटन पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ ऊपर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला एक्चुअल पिक्सल, दूसरा फिट ऑन स्क्रीन और तीसरा प्रिंट साइज़। जब आप प्रिंट साइज़ पर क्लिक करेंगे तो इस फोटो का जो एक्चुअल साइज़ होगा आपके प्रिंटर से प्रिंट होकर निकल के आएगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और जब आप फिट ऑन स्क्रीन पे क्लिक करेंगे तो फोटो चाहे आपका कितना भी बड़ा हो, चाहे आपका फोटो 12 बाई 12 इंच का हो या 12 फीट का हो, वो आपकी स्क्रीन पर पूरी तरीके से फिट हो जाएगा। तो पूरे फ़ोटो को देखने के लिए आप इस पर क्लिक कीजिए। आप देखेंगे यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो झिलमिलाने लगा है। अब बस आपको कंट्रोल सी करना है और कंट्रोल we करना है और आपका जो कटिंग किया हुआ फ़ोटो है वो बड़े आराम से आपके पास आ जाएगा। आप इसको बड़े आराम से किसी भी बैकग्राउंड पर जाकर फिट कर सकते हैं। फिलहाल आप कटिंग की प्रैक्टिस कीजिए और कटिंग की जो प्रैक्टिस है, फ़ोटो को सेलेक्ट करने की जो प्रैक्टिस है, उसमें आप पॉलीगन लासो टूल का इस्तेमाल कीजिए। अगले वीडियो में हम इससे भी बेहतर चीज़ों को जानेंगे फ़ोटोशॉप का प्रयोग और कैसे कैसे किया जा सकता है, इसमें कौन कौन से टूल हैं।
फ़ोटोशॉप में किसी भी फ़ोटो की बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए फ़ोटो जिसकी आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर फ़ोटो ओपन कर लिया है और दूसरी वो बैकग्राउंड जिस पर आप ये फ़ोटो लगाना चाहते हैं, तो यहाँ से हम बैकग्राउंड भी ले लेते हैं। बैकग्राउंड का चयन करते समय ये ध्यान रखें कि फ़ोटो की लाइटिंग और बैकग्राउंड की लाइटिंग एक जैसी हो, जिससे फ़ोटो आपका और भी अच्छा आएगा। यानी अगर आप फ़ोटो की बैकग्राउंड चेंज करेंगे तो वो ऐसा नहीं लगेगा कि ये फ़ोटो अलग से काट के यहाँ पर लगाया गया है। पिछले वीडियो में हमने आपको लासो टूल के बारे में बताया था। हम उसी टूल की सहायता से पहले इस फ़ोटो की कटिंग करेंगे और उसके बाद इस बैकग्राउंड पर लगाएंगे। तो सबसे पहले हम लासो टूल लेके इस फ़ोटो की कटिंग कर लेते हैं। इसको जूम करते हैं। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ये जो ऑप्शन है इसकी मदद से फुल स्क्रीन मोड आ जाएगा, जिससे मेन्यू बार भी दिखाई देगा और आप फोटो को कहीं भी स्क्रॉल कर पाएंगे। तो फोटो कटिंग करते समय ये जो बीच वाला मोड है आप इसे लगा लें। इसके बाद आप पॉलीगन लासो टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर जैसे ही आप लासो टूल पर क्लिक करेंगे, ऊपर आपको ऑप्शन में फेदर का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपका फ़ोटो बहुत कम पिक्सल्स का है तो यहाँ पर मिनिमम दो या तीन फेदर को सेलेक्ट कर लें। फेदर से होगा क्या कि आपके जो कटिंग होगी वो उसमें शार्प कट नहीं बनेंगे, सॉफ्ट कट बनेंगे, जिससे आपका फ़ोटो आपके बैकग्राउंड में मैच हो जाएगा। अभी देख लेते हैं किस तरीके से काम करता है। तो फेदर हमने यहाँ पर टू पी एक्स सेलेक्ट कर लिया है और इसके बाद हम फ़ोटो को कट कर रहे हैं। हम बेकार के जो ऊपर बाल दिखाई दे रहे हैं उनको छोड़ देते हैं और बाकी हिस्से को हम कट कर लेते हैं। देखिए पूरा फ़ोटो कट हो गया है। अब हम जूम टूल पर जाते हैं और इसे फिट टू स्क्रीन कर लेते हैं। आप देखेंगे कि पूरे फ़ोटो पर सिलेक्शन एरिया झिलमिला रहा है। इसके बाद यहाँ पर जो हमने ऑप्शन लिया था ये बीच वाला फुल स्क्रीन मोड, उससे स्टैंडर्ड स्क्रीन मोड पर चले जाते हैं। आप देखेंगे कि आपको दोनों जो फ़ोटो हैं वो दिखाई देने लगेंगे। दोनों को फिट ऑन स्क्रीन कर लीजिए। मूव टूल पर जाइए। ये टूल आपके किसी भी लेयर को सीधे कट करके दूसरे बैकग्राउंड पर ले जा सकता है। इसको ले जाने के दो तरीके हैं। या तो आप मूव टूल को ले लीजिए, जैसे ही आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो जो सिलेक्शन एरिया है वहाँ पर कैंची जैसा आइकन आ जाएगा। आप माउस से इसे क्लिक करके दबा लीजिए और ड्रैग करते हुए दूसरे फ़ोटो पर ले जाइए। आप देखेंगे ये फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगा। दूसरा तरीका कॉपी और पेस्ट वाला होता है। आप कॉपी कीजिए
और दूसरे फ़ोटो को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। तो इस तरीके से भी आप फ़ोटो को वहाँ से ला सकते हैं। तो जब आपका फ़ोटो आपकी बैकग्राउंड पर आ जाए तो आप इसे कहीं भी उठाकर रख सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे ये फ़ोटो इस बैकग्राउंड से कुछ ज़्यादा ही बड़ा है। तो इसके लिए आप कीबोर्ड से दबाएंगे कंट्रोल टी, जिससे आपके फ़ोटो के चारों तरफ कुछ हैंडल्स आ जाएंगे। ये फ्री ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन है जो कि आपको एडिट मेन्यू में यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अगर आप कंट्रोल टी नहीं दबाते हैं तो आप एडिट मेन्यू में जाकर फ्री ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से भी वही चीज़ आ जाएगी। अब आप इन हैंडल्स को पकड़ के इस फोटो को छोटा कर लीजिए। तो जब इन्हीं हैंडल्स के ऊपर आप माउस के कर्सर को ले जाएंगे तो आपको रोटेट करने के लिए भी ऑप्शन मिल जाएगा और जो फोटो रोटेट होगा वो इस बीच वाले पॉइंट के आधार पर होगा। अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटो इस तरीके से रोटेट हो तो आप इसे ऐसे घुमा लीजिए, नहीं तो आप इस रोटेट पॉइंट को नीचे ले जाइए और फ़ोटो को यहाँ से रोटेट कर दीजिए। देखिए दोनों ऑप्शन से फ़ोटो अलग-अलग तरीके से रोटेट हो रहा है। बस इसको यहाँ पे ले जाके छोड़ दीजिए। अब जो भी एरिया आपको इस बैकग्राउंड के लिए सूटेबल लगे आप इसको वहाँ पे ले जाके छोड़ दीजिए। जैसे हम इसे यहाँ पर लगा देते हैं। अब इस फोटो का थोड़ा सा ब्राइटनेस और कंट्रास्ट हम पीछे वाली बैकग्राउंड से मैच कराएंगे। तो इसके लिए हम जाएंगे इमेज ऑप्शन पर, एडजस्टमेंट पर, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा ब्राइटनेस और कंट्रास्ट का ऑप्शन। इस पर क्लिक कर दीजिए। तो आपको अनुमान करके ही ये ठीक करना होगा, आपको देखना होगा कि किस हिसाब से आप इस पर ब्राइटनेस और कंट्रास्ट लगाएं। तो आप देखेंगे जो बैकग्राउंड है उससे ये फ़ोटो मैच करने लगा है, जो कि पीछे इस हिसाब से मैच हो रहा था ये फ़ोटो। आप दोनों फ़ोटो को मिला के देख लीजिए, दोनों फ़ोटो में कितना अंतर है। हम दोनों को बराबर में रख लेते हैं। ये फ़ोटो कुछ इस तरीके से था और हमने इस फ़ोटो का बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से चेंज कर दिया है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए एक फ़ोटो। यहाँ पर हमने एक फ़ोटो लिया है जिसका बैकग्राउंड वाइट है। आपके फ़ोटो का बैकग्राउंड किसी और भी कलर का हो सकता है, तो आप पिछले वीडियो के बताए अनुसार उसका बैकग्राउंड चेंज कर लीजिए, क्योंकि अगर आप प्रॉपर पासपोर्ट के लिए फ़ोटो बनवा रहे हैं तो वहाँ पर वाइट कलर के बैकग्राउंड का फ़ोटो चाहिए होता है। अब आपको हम बताने वाले हैं फ़ोटोशॉप का एक नया टूल जिसकी सहायता से आप इस फ़ोटो को कट कर पाएंगे या क्रॉप कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक टूल दिखाई दे रहा है जिसका नाम है क्रॉप टूल। आप कीबोर्ड से सीधे सी बटन को दबाकर भी क्रॉप टूल को ओपन कर सकते हैं या सेलेक्ट कर सकते हैं। फ़ोटोशॉप में जो सारे शॉर्टकट हैं वो सीधे अल्फ़ाबेटिकल कीवर्ड से जुड़े होते हैं, वहाँ पर ऑल्ट वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। ज़्यादातर टूल बॉक्स के जितने भी शॉर्टकट हैं वो सब अल्फ़ाबेटिकल कीबोर्ड से जुड़े होते हैं, तो आप बड़े आराम से उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कीबोर्ड से सी को प्रेस कर लीजिए। जैसे ही आप क्रॉप टूल को सेलेक्ट करेंगे ऊपर आपको विड्थ और हाइट डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ में रेजोल्यूशन डालने का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो का जो विड्थ है वो आपको भरना है 2.5 सेंटीमीटर और हाइट आपको भरनी है 3.5 सेंटीमीटर और रेजोल्यूशन में आप 300 यहाँ पर फिल कर दीजिए। इसके बाद फ़ोटो को क्रॉप कीजिए। क्रॉप करने के लिए आप कहीं भी ऊपर अपने माउस के कर्सर को ले जाइए और नीचे पकड़ के खींचिए।
आप फ़ोटो को सेंटर में कर लीजिए, जैसे भी आप पासपोर्ट साइज़ में फ़ोटो को जितना भी लेना चाहते हैं वहाँ पर आप इसे इन हैंडल्स को छोटा या बड़ा करके ले सकते हैं। साथ में आप इस तरीके से भी इसको खिसका सकते हैं। जब आपको लगे कि ये फ़ोटो काटने लायक हो गया है, तब कीबोर्ड से केवल एंटर को प्रेस कीजिए, तो आप देखेंगे ये फ़ोटो कट चुका है। इसको जूम करने के लिए आप जूम ऑप्शन पर जाइए और इसे फिट ऑन स्क्रीन कर लीजिए। आप देखेंगे ये फ़ोटो इस तरीके का आ चुका है। अब आपको करना ये है, आपको नई शीट ओपन करनी है। इसके लिए फाइल मेन्यू पर जाइए और न्यू के बटन पर प्रेस कर दीजिए। मार्केट में मिलने वाली जो शीटें होती हैं वो ज़्यादातर ए फोर साइज़ की आती हैं। आप अगर कोडेक की फ़ोटो पेपर शीट खरीदेंगे या कोई भी खरीदेंगे तो वो ए फोर साइज़ की आएगी। ए फोर साइज़ को सेलेक्ट कर लीजिए और इसे ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे एक ए फोर साइज़ की सीट है और एक पासपोर्ट साइज़ का हमारे पास फ़ोटो आ गया है। अब इस शीट पर फ़ोटो को लगाना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक ग्रिड लाइन लगानी होगी ऊपर। आपको यहाँ पर रूलर दिखाई देगा, अगर आपको रूलर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप कंट्रोल के साथ आर बटन को प्रेस कीजिए तो आपका रूलर डिस्प्ले होने लग जाएगा। अब मूव बटन को सेलेक्ट कर लीजिए और माउस से रूलर पर क्लिक कीजिए और ड्रैग करते हुए शीट पर लेके आइए। आप देखेंगे शीट पर एक लाइन आ जाएगी। इस लाइन को ग्रिड लाइन कहते हैं। तो फोटो को जब आप एक सीध में लगाएंगे तो उसके लिए ये ग्रिड लाइन बहुत ही काम आएगी। इसके बाद हम अपने फ़ोटो को यहाँ से या तो कॉपी कर लेंगे या फिर मूव टूल की सहायता से ड्रैग करते हुए इस नई शीट पर ले जाएंगे। तो हम मूव टूल की सहायता से ड्रैग करते हुए ले जाते हैं। फ़ोटो पर हम क्लिक करते हैं माउस से और उठाते हुए शीट पर ले जाते हैं। आप देखेंगे ये जो फ़ोटो है इस शीट पर आ गया है। अब इस फ़ोटो को आप जो आपकी ग्रिड लाइन है उससे टच कर दीजिए। आप देखेंगे टच करते ही ये फ़ोटो मैग्नेटिक इफेक्ट आएगा, फ़ोटो अपने आप ग्रिड लाइन से सेलेक्ट हो जाएगा। एक ग्रिड लाइन आप इस साइड में भी लगा सकते हैं, आप सेम उसी तरीके से लगाई जाएगी। आप देखेंगे फोटो के दोनों साइड में ग्रिड लाइन आ गई है। अब इस फोटो का डुप्लीकेट बनाते हुए आपको आगे ले जाना है, जितने भी फोटो शीट पर लग जाएं तो आपको सिंपल करना ये है, फोटो पर माउस का कर्सर ले जाना है, ऑल्ट की को प्रेस करना है। आप देखेंगे जैसे ही आप मूव टूल को अपने फ़ोटो पर ले जाएंगे और ऑल्ट बटन को प्रेस करेंगे तो एक डुप्लीकेट कर्सर आ जाएगा। बस अब आप इस पर फ़ोटो पर क्लिक कीजिए और इसको ड्रैग करते हुए आगे ले जाइए। आप देखिए फ़ोटो का डुप्लीकेट तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से आप ऑल्ट बटन को दबाए रखिए और जितने चाहे इसके डुप्लीकेट तैयार कर लीजिए। दोनों फ़ोटो के बीच में थोड़ा सा आप गैप रखिए ताकि जब प्रिंट निकले तो उसको काटने में आसानी हो। तो आप देखेंगे जो ऊपर वाली पट्टी है वो पूरी पासपोर्ट साइज़ से भर गई है। अगर आप केवल छः या सात फ़ोटो निकालना चाहते हैं तो केवल आप ऊपर वाली पट्टी पर इतने फ़ोटो लगा लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आप पूरी शीट को पासपोर्ट साइज़ से प्रिंट करें तो आपको करना ही होगा कि आप जूम टूल पर जाइए, इसको फिट ऑन स्क्रीन कीजिए और जो सबसे लास्ट वाला फ़ोटो आपने यहाँ पर बनाया है उसको राइट क्लिक करके सेलेक्ट कीजिए। आप देखेंगे कि ये लेयर वन कॉपी सिक्स यहाँ पर दिखा रहा है क्योंकि बैकग्राउंड है, उसके बाद ये जो फ़ोटो था ये हमारी पहली लेयर थी और इसकी हमने छः कॉपियाँ और बनाई हैं। अब इस पर क्लिक कर दीजिए और कंट्रोल के साथ में ई बटन को प्रेस कीजिए, क्योंकि अभी अब जब आप इसको नीचे ले जाएंगे तो केवल एक ही फ़ोटो नीचे जाएगा, लेकिन हमें सारे ले जाने हैं एक साथ में। कंट्रोल के साथ में आपको ई बटन को प्रेस करना है और ऊपर यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर सिर्फ लेयर वन रह जाएगा, कॉपी सिक्स ख़त्म हो जाएगा। आप देखिएगा कंट्रोल के साथ में हम देखिए प्रेस कर रहे हैं ई को, एक बार किया, देखिए कॉपी फाइव रह गया, फोर थ्री टू वन।
अब आप देखेंगे यहाँ पर लेयर वन रह गया है, जो कॉपीज़ बनाई थी वो ख़त्म हो गई हैं। ये सारी कॉपियाँ हमने एक साथ जोड़ ली हैं। जब आप इसे उठाएंगे तो ये सारे फ़ोटो एक साथ चलने लग जाएंगे। अब आपको सिंपल वही करना है, आपको ऑल्ट की को प्रेस करना है और इसका डुप्लीकेट बनाते जाना है। जो साइड वाली ग्रिड है वो आपको फ़ोटो को नीचे ले जाते में सहायता करेगी। तो आप देखिए कितनी जल्दी आपने पूरी शीट पर ये पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो एक जैसे लगा दी है और कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है। तो इस तरीके से आप बड़े आराम से पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बना सकते हैं और उनका प्रिंट निकाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो उसको लेब पर ले जाकर भी प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक फ़ोटो है जिसके चेहरे पर आप देख रहे होंगे कई सारे निशान हैं और ये जो निशान हैं इनको हम फ़ोटोशॉप पे किस तरीके से हटा सकते हैं ये हम सीखते हैं। तो आज हम बताएंगे आपको एक नए टूल के बारे में। आप जैसे ही अपने कीबोर्ड से जे बटन को प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर टूल बॉक्स में एक टूल हाईलाइट होने लग जाएगा, जिसमें आप देखेंगे कि बैंडेज जैसा निशान बना हुआ है। जब कहीं चोट लग जाती है तो आप बैंडेज लगाते हैं, वही निशान इस टूल पर भी है और ये काम भी वैसा ही करता है। तो जब आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे तो आप देखेंगे जो आपका मूव टूल है वो उसके ऊपर एक राउंड आ जाएगा। इस राउंड को एक्चुअल में ब्रश बोला जाता है। तो इस ब्रश का जो साइज है वो आप यहाँ से भी छोटा या बड़ा कर सकते हैं। यानी आप देख लीजिए आपको कितने बड़े ब्रश की ज़रूरत है। अगर आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा बड़े ब्रश की ज़रूरत है तो आप यहाँ से इसका डायमीटर बड़ा कर सकते हैं। आप देखिए यहाँ से हम इसको कितना भी बड़ा सा कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर इसको सिक्सटी पी एक्स पे सेट कर लिया तो आप देखेंगे ब्रश बड़ा हो गया है और आप इसे यहाँ से कम कर देंगे तो ये ब्रश छोटा हो जाएगा। कीबोर्ड से इस ब्रश को छोटा बड़ा करने के लिए आप ब्रैकेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दोनों ब्रैकेट्स बटन को इस्तेमाल करके आप सीधे सीधे ब्रश को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अब बात करते हैं हीलिंग ब्रश टूल के बारे में, ये कैसे काम करता है और कैसे ये इन दाग धब्बों को क्लियर कर सकता है। आप देखेंगे कि जो धब्बे हैं वो चेहरे पर कहीं कहीं हैं और बाकी चेहरा साफ है। अब हमें स्किन कलर को ले जाकर उन दाग धब्बों को कवर करना होता है। तो स्किन कलर को लेने के लिए हम चेहरे के किसी साफ भाग पर जो आपके इस धब्बे वाले एरिया से मैच करता हो उस पर जाकर ऑल्ट की को प्रेस करेंगे और जैसे ही आप ऑल्ट की प्रेस करेंगे तो ये जो हीलिंग ब्रश टूल है ये वहाँ से उस कलर को उठा लेगा। इसके बाद आपको जाकर करना ही है कि आपको किसी भी स्पॉट पर जाकर बस माउस से क्लिक करना है। आप देखेंगे जब हम माउस से क्लिक करेंगे तो एक प्लस का निशान वहाँ पर भी बन जाएगा जहाँ से आपने ऑल्ट की को प्रेस किया था। आप देखेंगे जहाँ पर हमने माउस से क्लिक किया वहाँ पर वो जो स्पॉट था वो बिल्कुल क्लियर हो चुका है। इसी तरीके से हम सभी स्पॉट्स को एकदम क्लियर कर लेंगे। आप चाहें तो ऑल्ट की को दूसरी बार भी प्रेस कर सकते हैं क्योंकि वहाँ का हो सकता है कि स्किन कलर अलग हो, तो आप यहाँ से स्किन कलर ले लीजिए। इसी तरीके से आप दोबारा ऑल्ट की को प्रेस करके यहाँ से ले लीजिए। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ ये जो एरिया है ये ज़्यादा ब्राइट है, यहाँ पर रोशनी कम है, तो आप इस वाले एरिया से स्किन कलर लेकर यहाँ पर हीलिंग ब्रश टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से ये जो हिस्से हैं यहाँ भी आप हीलिंग ब्रश टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये ये वाला भाग है आप यहीं से स्किन कलर को ले सकते हैं। तो सिंपल ऑल्ट की को प्रेस कीजिए और अपना जो भी स्पॉट है उस पर अपने ब्रश को ले जाइए और क्लिक करते जाइए। अब देखेंगे ये जो चेहरा है अभी थोड़ी देर पहले मुहासों से भरा हुआ था और ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। आप देखेंगे आप जो तिल जैसे निशान हैं उनको भी ठीक कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको ब्रश छोटा करना होगा, यहाँ से आपको कलर लेना होगा और वहाँ पर जाकर पेस्ट करना होगा। तो इस तरीके से आप चेहरे को बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं। ये एक बिल्कुल मैजिकल टूल है आपके किसी भी तरीके के स्पॉट को क्लियर करने के लिए। और अगले वीडियो में जानेंगे हम फ़ोटोशॉप का एक और बेहतरीन टूल और लेंगे फ़ोटोशॉप के बारे में और भी बहुत जानकारी है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही।
या फिर आप गूगल पर टाइप कीजिए माई बिग गाइड, तो सबसे ऊपर माई बिग गाइड डॉट कॉम का रिजल्ट मिल जाएगा। लर्निंग जोन दिया गया है। इसके अलावा इंटरनेट, यूट्यूब और प्रिंटिंग के टिप्स और ट्रिक्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमने Computer नोट्स दिए हैं जो सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। बस इस पर आप क्लिक कीजिएगा और Computer नोट्स यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। ये बिल्कुल सीरीज़ वाइज दिए गए हैं। और यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ नीचे दी गई है Computer सामान्य ज्ञान क्विज। यहाँ पर हमने 50 से ज़्यादा ऑनलाइन क्विज दिए हैं जिनसे आप अपना Computer ज्ञान परख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा अनसुलझे प्रश्नों के आसान जवाब जो अक्सर करके आपके दिमाग में आते होंगे। हमने डार्क इंटरनेट के बारे में बताया है, ब्लू व्हेल गेम के बारे में बताया है, कॉल ड्रॉप क्या होता है ये भी हमने बताया है, इंटरनेट का मालिक कौन है ये भी बताया है, वाईफाई या लाईफाई क्या होता है। तो अगर इस तरीके का कोई भी प्रश्न आपके दिमाग में है तो आप यहाँ पर जाकर उसको सर्च कर सकते हैं। आप देखें कि ये लिस्ट बहुत लंबी है, लगभग 132 चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पर बताया हुआ है। तो ये 132 आर्टिकल आपके बहुत काम आने वाले हैं।